कभियां यहां यहां पाई गई हैं और किस तरह कि निर्देश आपके द्वारह दिये गहां। अभी प्रात्मिग विढ़ियाले में जो विढ़ियाले की निधी है उससे काम चाल रहा है। यहां के जो प्रधाना द्यापक हैं, उन्होंने विस्तार से बताया कि किस तरह से इस विद्यालय का कायकल्प करना है, किन्तु प्रधान जी सहयोग नहीं कर रहे थे, तो अभी मैंने वीडियो को और इनको निर्देशित कर दिया है, सची जो, कि वो अच्छे से कारे करें, अ वो है बच्चे को करेक्ट करना, उसे सही करना, तो जब तक उसकी ग्रह पुस्तिका, उसका हॉमवर्क अच्छे से नहीं जान चेंगे, तब बच्चा भविशे में त्रूटियां करेगा और वो अच्छे से सीखेगा नहीं, इससे बच्चे में जो क्वालेटी है, जो मिश प्रष्ट में 23 त्रूटियां, एक शिक्षक का देखा, फिर एक प्रष्ट में 11 त्रूटियां, फिर चोथे शिक्षक का देखा, तो एक प्रष्ट में 21 त्रूटियां, और उसके बाद एक प्रष्ट में 18 त्रूटियां, और एक और शिक्षक, इनकी एक प्रष्ट में 13 त एजूकेशन मिले और जो होमवर्क है वो भी शिक्षक अच्छे से चेक करें क्योंकि यही आधार है यही नीव हैं दूसरी बात जितने भी हमारे शिक्षक गण है यह विद्यालिय के अंदर मोबाइल न देखें अभी एक शिक्षक ने धिखाया है हमने का अपने डिजिटल वैलविंग दिखाओ तो जब मोबाइल देखा तो वो शिक्षक आठ वजे विद्यालिय में आए हैं अभी दो बजे का समय हुआ है और लगबग धाई घंटे candy crush सागा देख चुके हैं वह खेल चुके हैं केंडी क्रश उसके अतरिक लगबग एक घंटा और वो मोबाइल पर थे तो सोचके देखिए 8 से 2 के बीच कितने समय मोबाइल पर शिक्षक जो रहते हैं वो सही नहीं तो मैं चाहता हूं कि इतने भी हमारी शिक्षगण है ये विद्यालिया का जो समय है उस समय के अंदर अपना शिक्षक का मूल काम है शिक्षण उसके उपर ध्यान देए सुर्व मोबाइल पर बैन लगाए जाएगा मुबाइल पर बैन नहीं लगाया जाएगा मोबाइल आवश्यक है लेकिन यदि इसका अपने व्यक्तियत रूप से उत्यों करना तो घर पर करें विद्याले ने करें यहीं पर छिक्षक और शिक्षका बहुत अच्छी बहुत अ जाएगा मिशन प्रेरणा में हम नंबर वन रहेंगे हम पूरे विद्ध्यालिया को पूरे संभल को पूरे प्रदेश को निपन प्रदेश बना सकते हैं तो सच जो तुरूटिया पाई गई हैं क्या इन लोग इकलाब कोई एक्शन लिया जाए रहे हैं कि यह भविश्य में और बच्चों के लिए काम करें मेरा मानना है कि प्रतेक वेक्ति को एक या दो अवसर मिलने चाहिए यह हमारे शिक्षक हैं यह खुद निर्माता हैं इनको एक अवसर दिया जाएगा उसके उपरांद भी यह दित रूटी करते हैं तो फिर मैं BSA साब के माद्यम से क्योंकि मैं नियमित रूप से कोपी चेक करने नहीं आ सकता हूं यह इन्हीं का दाइट है BSA का दाइट है कि जब भी वह स्कूल की जांच करें तो अच्छे से एक एक चीज़ की जांच करें